अगर वही जमीन जो है बादशाह को बेची जाए तो चाचा जी की अच्छी सेवा हो जाएगी, इस बात को वो करता है। जमुना किनारे जो जमीन थी वो तो कोई लेने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि जमीन वो उतनी अच्छी भी नहीं थी। साथ ही साथ जिनकी झोपड़ी वाले उस पर कब्जा जमाए बैठे थे। गुप्ता जी जब भैया जी जाने के बाद सुधीर से कहते हैं कि उस ब्रीफ केस से अपना जितना हिस्सा है उसे ले लो और बाकी का जो भी पैसा है वो घर पहुंचा दो। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे IV SEM के B.BA के जितने भी विद्यार्थी हैं, फिर से मेरी कक्षा में आपका स्वागत। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो आपके लिए इस Semester TAJ MAHAL KA TENDER है, आज मैं उसी के बारे में जानकारी दूंगी। कल जो आपके लिए TAJ MAHAL KA TENDER जो नाटक है यहां तक हो गया था कि जो बादशाह शाहजहां है वो अपनी पत्नी की याद में एक मकबरा बनाना चाहते थे, तो उन्होंने TAJ MAHAL बनवाने की सोची और उसी शहर के जो क्या है चीफ इंजीनियर गुप्ता जी को बुलाया और सात दिन की उनको मोहलत दी कि क्या है नक्शा तैयार हो जाना चाहिए और आठवें दिन से काम शुरू हो जाना चाहिए। यहाँ पर गुप्ता जी जो है वो एक नेक आदमी नहीं थे, बल्कि एक क्या है बहुत ज्यादा रिश्वतखोरी एक आदमी थे। उनके साथ सुधीर और भैया जी भी मिल जाते हैं, क्योंकि लाल किले के बनवाने में उनको बहुत सारा वहां से फायदा हुआ था, यानी उन्होंने रिश्वत ली थी। तो इसीलिए ये सारा जो TAJ MAHAL KA TENDER है उन्हीं को सौंपा जाता है। TAJ MAHAL बनवाने से पहले खुद का एक कॉरपोरेशन बन जाए तो आसानी से काम होगा, ये जो सुझाव है वो गुप्ता जी जो है बादशाह शाहजहां को देते हैं। तो शाहजहां इस पर मंजूरी देते हैं और क्या है यहाँ पर बातों ही बातों में उलझाकर गुप्ता जी जो है कॉरपोरेशन बिल्डिंग के पेपरों पर हस्ताक्षर करवा लेते हैं उसे बनवाने के लिए। और क्या है एक सौ पचास इंजीनियर और डेढ़ हजार क्लर्क जो है इस काम के लिए क्या है अपॉइंट किए जाते हैं। तो यहाँ तक आपका जो नाटक है उसके बारे में मैंने बताया था। आगे का नाटक किस प्रकार है। जब गुप्ता जी बिल्डिंग की बात सोचते हैं और क्या है कॉरपोरेशन अलग से बनाकर वो क्या है TAJ MAHAL का जो TENDER है वो जल्दी से निकलेगा और काम भी जल्दी हो जाएगा, ये सुझाव देते हैं, तो बादशाह उस पर मंजूरी देते हैं। गुप्ता जी ये सारा मेरा आइडिया था, पर चेयरमैन बनाया किसको? उस दारा शिकोह को, उस नशोड़ी गंजेड़ी को, और नायर एमडी बन बैठा।
उसे तो सीमेंट और रेत का फर्क नहीं पता होगा। तो यहाँ पर गुप्ता जी जो इन्होंने ही एक सुझाव दिया था कि खुद से खुद का एक कॉरपोरेशन हो जाएगा तो पूरा काम बहुत आसानी से होगा और जल्दी से ताजमहल भी बन जाएगा, तो क्या है इस पर शाहजहां ने मंजूरी दी थी। तो यहाँ पर गुप्ता जी जो है अभी बहुत ज्यादा क्या है एक क्रोधित होकर सुधीर से बात करते हैं कि जो है सारा आइडिया कॉरपोरेशन बनाने का मेरा ही था, पर बादशाह शाहजहां ने जो है अपने बेटे दारा शिकोह को, दारा शिकोहा को जो है इसका चेयरमैन बनाया, इसका चेयरमैन बनाया और जो नायर है उसे एमडी बना दिया, जिसे कि सीमेंट और रेत में फर्क ही नहीं पता, से इस पद पर क्या है नियुक्त कर दिया। इस तरह से सुधीर से जो है अपने मन की बात को कहते हैं। यहाँ पर उनको एक प्रकार का क्या है अंदर से ही एक जलन सी होती है कि सारा मैंने किया, यानी गुप्ता जी ने सोचा था उसका चेयरमैन जो है इनको बनाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता, बल्कि शाहजहां जो है वो अपने बेटे को चेयरमैन और नायर को जो है एमडी बना देते हैं। तो उस वक्त गुप्ता जी सुधीर से इस तरह की बात करते हैं। सुधीर, ये तो हमारे लिए अच्छा ही है सर। गुप्ता जी, अरे पर ईमानदारी भी कोई चीज होती है, सारा प्लान मैंने बनाया और मैं रहा चीफ इंजीनियर का चीफ इंजीनियर ही। ये दरबारी काडर के लोग बड़े हरामी हैं, ईमान बेच खाया है सालों ने। तो यहाँ पर सुधीर कहता है कि हाँ ये तो अच्छा ही है सर। इस तरह से वो जब कहता है तो गुप्ता जी कहते हैं कि सारा जो है प्लान मैंने बनाया और क्या है यहाँ पर मैं चीफ इंजीनियर का चीफ इंजीनियर ही रहा, मेरा प्रमोशन ही नहीं हुआ, बल्कि यहाँ पर जो क्या है दरबारी जो लोग हैं उनका ही प्रमोशन हो गया। तो क्या है ये बात जो है सुधीर से वो कहते हैं, क्योंकि उनके मन में एक लालच था कि कॉरपोरेशन बिल्डिंग का जो चेयरमैन है वो बादशाह इन्हीं को बनाएंगे, लेकिन सब उल्टा होने की वजह से उनके मन में इस प्रकार की दुर्भावना जो है उठ जाती है। उन्होंने वे क्रोध से ही इस बात को जो है सुधीर से करते हैं। और सुधीर से ये बात भी कहते हैं कि दरबार के जो लोग हैं वो बड़े क्या है हरामी होते हैं, वो ईमान बेचकर क्या है खाया है सालों ने, क्या है इस तरह से वो क्या है अपनी आक्रोशता को, अपने क्रोध को जो है सुधीर के सामने प्रकट करते हैं। यहाँ पर जो सुधीर है और गुप्ता जी हैं, भैया जी हैं, यही जो है बहुत ज्यादा जो माल को हड़पने वाले एक आदमी थे कि ये रिश्वतखोरी आदमी थे, तो ये दूसरों के प्रति अपनी भावना को इस प्रकार प्रकट करते हैं। गुप्ता जी, बहुत काम हुआ हुजूर, डेढ़ सौ इंजीनियर और डेढ़ हजार क्लर्क को क्या है अपॉइंट कराया गया। उन्होंने रात दिन लगाकर ये नक्शा और एस्टिमेट तैयार करा। TENDER नोटिस का ड्राफ्ट भी तैयार हो चुका है हुजूर, आप बस मंजूरी दे दें और नींव डालने का इंतजाम करा जाए। यहाँ पर जो है फिर गुप्ता जी को जो है शाहजहां फिर दरबार में बुलाते हैं। फिर ये दोनों वहां पर मिलते हैं और फिर से जो है शाहजहां पूछते हैं कि ताजमहल का जो TENDER है उसके बारे में कितना काम हुआ है। तो यहाँ पर वो बताते हैं कि हाँ बहुत काम हो रहा है। डेढ़ सौ जो है वो इंजीनियर को नियुक्त किया और डेढ़ हजार क्लर्कों को दिन रात काम चल रहा है और जो है नक्शा बनाने की जो है नक्शा और एस्टिमेट तैयार करा, TENDER नोटिस का ड्राफ्ट भी तैयार हो चुका है। इस तरह की जो बात है वो शाहजहां से गुप्ता जी कहते हैं। फिर बस ये जो ड्राफ्ट भी तैयार हो चुका है, जो कि नक्शा और एस्टिमेट भी तैयार हो गया है, उस पर आपकी मंजूरी चाहिए। इस तरह से जो है शाहजहां से क्या है गुप्ता जी करते हैं। फिर गुप्ता जी हाजिर है हुजूर, नक्शा देता है। शाहजहां कुछ परेशान सा, ये क्या है गुप्ता जी, ये क्या बना कर लाए हैं? ये कमरे, ये हॉल, ये बाथरूम, ये तो किसी दफ्तर का नक्शा मालूम होता है। गुप्ता जी तो यही है हुजूर उस रास्ते का पहला कदम, ताजमहल की बुनियाद, आपकी तमन्नाओं को पूरा करने का पहला पड़ाव। अब देखिए ना हुजूर, इतना स्टाफ आ गया है, अब ये ऑफिस बन जाए तो काम शुरू हो, नहीं तो सब मुफ्त में तनख्वाह खाएंगे। तो यहाँ पर जो है गुप्ता जी नक्शे को आगे बढ़ाते हैं और बादशाह शाहजहां जो है उस नक्शे को देखते हुए कुछ परेशानी से, क्या है ये गुप्ता जी, ये क्या बना कर लाए हैं? ये कमरे, ये हॉल, ये बाथरूम, ये तो किसी दफ्तर का नक्शा मालूम होता है। ये जो नक्शा है किसी दफ्तर का नक्शा मालूम होता है। इस तरह से जब कहते हैं तो यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि हाँ ये पहला पड़ाव है आपके सपनों को साकार करने का, यानी ताजमहल को क्या है बनवाने का पहला पड़ाव। ये जो नक्शा था वो कारपोरेशन बिल्डिंग का था, तो वो क्या है आपके ताजमहल बनवाने के लिए ये पहला पड़ाव। इस तरह से क्या है गुप्ता जी जो है शाहजहां से कहते हैं। और ये सारा स्टाफ जो है इस काम में जुड़ा हुआ है, अगर ये अब ये ऑफिस बन जाए तो काम शुरू हो जाएगा। ये जो स्टाफ नियुक्त किया गया है अभी उस काम पर जुड़े हैं, ऑफिस बनने के बाद जो है वो काम में लग जाएंगे, नहीं तो मुफ्त में जो है सैलरी देनी पड़ेगी, यानी तनख्वाह देनी पड़ेगी। इस तरह से वो कहते हैं। भैया जी सब आपकी कृपा है गुप्ता जी, मैं तो पहले घर गया, आपके सोचा आपका भी हिसाब एडवांस ही पूरा कर दूं, तो पता चला आप यहाँ दफ्तर आ गए हैं। ब्रीफकेस देता है। गुप्ता जी जो हैं इनको TAJ MAHAL का TENDER भी दिलवाते हैं, साथ ही साथ कारपोरेशन बिल्डिंग का TENDER भी भैया जी को ही मिलता है। और यहाँ पर भैया जी जो हैं गुप्ता जी के घर जाते हैं, वहां पर पता चलता है कि गुप्ता जी तो क्या है ऑफिस में है, इसीलिए वो यहीं पर आकर उनको जो है एक ब्रीफ केस देते हैं। यानी जो यहाँ पर जो पैसा था, जो क्या है बादशाह शाहजहां से इन्होंने लिया था, उसका एडवांस जो है यहाँ पर गुप्ता जी को देते हैं। एडवांस जो है वो गुप्ता जी को यहाँ पर देते हैं। भैया जी जो रिश्वत का पैसा था वो यहाँ पर दे रहा है। फिर भैया जी, अरे सुधीर बाबू, उधर हमारे चाचा थोड़ा बुढ़ा गए, नजर नहीं रख पाए जमीन पर, और धीरे धीरे तमाम चुंगी झोपड़ी वाले आकर बस गए वहां। अब वो हटने का नाम ही नहीं लेते और इसी वजह से कोई उस जमीन को खरीदने को भी तैयार नहीं। बड़े परेशान है चाचा जी। अगर गुप्ता साहब इस प्रोजेक्ट के लिए उस जमीन को खरीद ले तो चाचा जी काफी अच्छी सेवा करेंगे। तो यहाँ पर भैया जी जो है सुधीर से कहता है कि उनके चाचा जो है बूढ़े हो गए हैं और जो उनकी जमीन थी यमुना किनारे जो जमीन थी वो जो है जुंगी झोपड़ी वाले आकर जो है वहां पर बस गए हैं। जमीन जो इनकी थी उसमें जो है क्या है जुंगी झोपड़ी वाले वहां पर आकर बस गए हैं, अब वो हटने के नाम नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर जो भैया जी हैं वो अपने चाचा की जमीन, जो कि वो जमीन बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, ऐसी जमीन बेचने के लिए यहाँ पर एक बात कर रहा है सुधीर से कि उनके चाचा जो है वो बूढ़े हो गए हैं और क्या है इसीलिए वो अपनी जमीन पर नजर नहीं रख पाए और जुंगी झोपड़ी वाले जो गरीब लोग हैं, जो जुंगी झोपड़ी में रहते हैं, उनकी जमीन पर क्या है अपना झोपड़ी बनाकर रहने लगे हैं, हड़प लिया और वहां से वो जाने का नाम नहीं ले रहे हैं। और यहाँ पर वो कहते हैं कि उनके चाचा बहुत परेशान हैं और उनको क्या है वो जमीन जो है अगर गुप्ता जी चाहे तो बेच सकते हैं, ये जमीन कोई लेने के लिए तैयार भी नहीं है। यहाँ पर जो प्लान हो रहा है कि TAJ MAHAL बनवाने के लिए जो जमीन चाहिए, ये जमीन जो है जो बिल्कुल इतनी अच्छी भी नहीं है, इसी जमीन जो है बादशाह शाहजहां को बेचने का एक प्लान यहाँ पर बन रहा है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि अगर गुप्ता जी इस प्रोजेक्ट के लिए उस जमीन को खरीद ले तो चाचा जी काफी अच्छी सेवा करेंगे। यानी अगर वही ज़मीन जो है बादशाह को बेची जाए तो चाचा जी की अच्छी सेवा हो जाएगी, इस बात को वो करता है। तो ये जो ज़मीन है उस ज़मीन में ज़्यादा कीचड़ और पानी था और क्या है पक्की इमारत वहाँ पर खड़ा करना मुश्किल था, ऐसी ज़मीन थी। इस ज़मीन को बेचने के लिए यहाँ पर एक प्लान होता है और गुप्ता जी जो है वो बहुत ज़्यादा ही भैया जी से प्रभावित थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिश्वत का पैसा जो है भैया जी क्या है गुप्ता जी को देते थे। इसीलिए यहाँ पर क्या है इन दोनों में बात होती है कि बादशाह को ताजमहल बनवाने के लिए यही ज़मीन जो है बेची जाए। और यहाँ पर क्या है गुप्ता जी कहते हैं कि ये ज़मीन जो है इमारत के लिए ठीक नहीं है। तो यहाँ पर भूमि परीक्षण विभाग से मुकेश आएगा और उसकी परीक्षण करने के बाद पता चल जाएगा कि यहाँ पर इमारत बनाना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि उतनी अच्छी ज़मीन नहीं है और उसमें ज़्यादा कीचड़ है, इतना क्या है टिकाऊ भूमि नहीं है। तो यहाँ पर भैया जी कहते हैं कि मुकेश को मैं जानता हूँ और वो सुधीर का भी अच्छा मित्र है। और इस बात को कहते हुए यहाँ पर सुधीर कहता है कि वो चाहे तो क्या है अगर जमुना नदी के बीच में भी जमीन जो है फिटनेस है ऐसा वो कह देगा। इन क्या है तीनों में ये बातें होती है और जमीन जो है बादशाह को बिकाने की बात भी वहां पर होती है। तो यहाँ पर गुप्ता जी इस बात से सहमत हो जाते हैं कि हाँ चाचा जी की जो ज़मीन है वो क्या है ताजमहल बनवाने के लिए क्या है शाहजहां को बेच देंगे। फिर दरबारी एक हुजूर गुप्ता जी ने ज़मीन जिन दरों पर खरीदने की पेशकश की है वे बहुत ज़्यादा है, बल्कि अनाप शनाप है, बड़ी ऑब्जेक्शनेबल बात है। तो यहाँ पर दरबारी एक जो है इस ज़मीन को बेचने के सिलसिले में गुप्ता जी जो है शाहजहां के दरबार आते हैं। इन दोनों की और फिर से बात होती है। दरबारी कहता है शाहजहां से, हुजूर गुप्ता जी ने जमीन जिन दरों पर खरीदने की पेशकश की है वे बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर गुप्ता जी जो हैं वो जो जमीन की असल कीमत थी उससे चार गुना रकम बता रहे थे, क्योंकि ये एक रिश्वतखोर थे। तो यहाँ पर जो है इस बात को क्या है दरबारी ये कहता है कि उस जमीन की कीमत जो है बहुत ज्यादा है, बल्कि अनाप शनाप भी है और क्या है ये बड़ी ऑब्जेक्शनेबल बात है। इस तरह से शाहजहां से क्या है दरबारी एक कहता है, गुप्ता जी जमुना किनारे की प्राइम लॉर्ड है हुजूर, ऐसा फ्लैट तो मिलना ही मुश्किल था। आपको क्या बयान करूं किस जद्दोजहद के बाद पार्टी बेचने को राजी हुई, वरना तो वो पहले बात करने को भी तैयार ना थे। मैंने कहा कि जब ताजमहल का इतिहास लिखा जाएगा तो तारीख में आपका भी नाम होगा, जब जाकर राजी हुए।
अब निगोशिएशन पूरी हो चुकी है, पेमेंट अगर जल्दी नहीं हुई तो पार्टी फिर अपना इरादा बदल देगी। अगर एक बार ये हाथ से निकल गई तो फिर ऐसी लोकेशन नहीं मिलेगी, बदनामी होगी सो अलग। गुप्ता जी जो है यहाँ पर उस जमीन को बेचने के सिलसिले में बताते हैं कि बड़ी मुश्किल से जो है ये जमीन जो क्या है बेचने के लिए वो पार्टी तैयार हुई है। पहले तो वो मानने के लिए भी तैयार नहीं थी। मैंने जब कहा जबकि ताजमहल का इतिहास लिखा जाएगा तो तुम्हारा नाम भी आएगा, उस वक्त वो मानी है। अगर पेमेंट उसे वक्त पर नहीं मिलेगा तो फिर से वो इरादा बदल देगा। ये बात यहाँ पर वो करता है। यहाँ पर जो है बहुत ज्यादा ही बादशाह शाहजहां को जो है लूटने के लिए ये बातें रखती है, बल्कि वो जो जमुना किनारे जो ज़मीन थी वो तो कोई लेने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि ज़मीन वो उतनी अच्छी भी नहीं थी। साथ ही साथ जिनकी झोपड़ी वाले उस पर कब्जा जमाए बैठे थे। लेकिन यहाँ पर गुप्ता जी जो है उस ज़मीन को बेचने के लिए ये सारी बातें अपनी तौर से यहाँ पर वो करते हैं। शाहजहां नक्शा देखते हुए, वाह वाह क्या चीज़ है, वाह क्या आइडिया है, यही तो है वो ख्वाब जिसे मैं दो बरसों से देख रहा था, मेरी मुमताज की अमर यादगार ताजमहल, वाह और क्या लोकेशन चुनी है आपने, इस जमीन को लेने का बहुत अच्छा फैसला किया, बहुत खूब, आज हम बहुत खुश हुए। बताइए गुप्ता जी हम आपके लिए क्या करें। यहाँ पर जब दरबारी कहता है कि वो जमीन जो है अनाप शनाप है, बल्कि बहुत ज्यादा उसका दाम है, तो यहाँ पर जो शाहजहां है वो कहते हैं कि आपके मुख से तो बगावत की बू आ रही है, तो दरबारी वहां से चला जाता है। फिर जो है बादशाह गुप्ता जी से कहते हैं कि नक्शा जो ताजमहल का है वो दिखाइए, तो वो ताजमहल का नक्शा दिखाते हैं। गुप्ता जी कहते हैं कि मैं ये बातों में सब कुछ भूल गया था, इस तरह से कहते हुए क्या है ताजमहल का जो नक्शा था उनके सामने रखते हैं। उस वक्त शाहजहां जो है नक्शे को देखते हुए, वाह वाह क्या चीज है, वाह क्या आइडिया है, यही तो है मेरा ख्वाब, और क्या लोकेशन चुनी है, क्या जमीन चुनी है आपने, और इस जमीन को जो है लेने के लिए वो तैयार हो जाते हैं। वो उस जमीन की तारीफ और जो नक्शा इन्होंने बनवाया था उसे देखकर बहुत ज्यादा ही उसकी तारीफ करते हैं और क्या है यहाँ पर वो बहुत खुश होते हैं। आज हम बहुत खुश हुए, बताइए गुप्ता जी हम आपके लिए क्या करें, ये बात भी क्या है गुप्ता जी से शाहजहां करते हैं। फिर शाहजहां, ठीक है जब चाहिए तो बता दीजिए, बेखौफ बता दीजिएगा। गुप्ता जी शुक्रिया हुजूर, खुदा आपको लंबी उम्र दे, लंबी उम्र दे हुजूर को। यहाँ पर जब बहुत खुश होकर शाहजहां कहते हैं कि बताइए मैं आपके लिए क्या क्या कर सकता हूँ, आपको मैं मुंह मांगी रकम देना चाहता हूँ, क्योंकि आपने ताजमहल का नक्शा जो कि मेरा ख्वाब था उस नक्शे को बनाया है। और ये बहुत खुश होते हुए जब बताते हैं तो गुप्ता जी कहते हैं कि मैं तो आपका ही दिया खाता हूँ, जब भी क्या है इस तरह की आवश्यकता पड़ेगी मैं जरूर आपसे मांगूंगा, इस तरह से वो कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है शाहजहां कहते हैं कि ठीक है, जब चाहिए तो बता दीजिएगा, बेखौफ बता दीजिएगा, इस तरह से वो कहते हैं। गुप्ता जी जो है शुक्रिया हुजूर, इस तरह से कहते हुए आपको लंबी उम्र दे, लंबी उम्र दे, इस तरह से कहते हुए वहां से चले जाते हैं। भैया जी हाँ, आज ही सुबह पूरा पेमेंट मिला चाचा जी को। तो चाचा जी बोले कि भैया सबसे पहले गुप्ता जी को प्रणाम कर आओ, उन्हीं की मेहरबानी से जमीन बिकी है, सो ये लेकर सीधा यहाँ चला आया। ब्रीफकेस सुधीर को देकर ये रख लो सुधीर बाबू। यहाँ पर भैया जी की चाचा जी की जमीन जो है वो गुप्ता जी यहाँ पर जो है बादशाह को बेच देते हैं और इसका पूरा पेमेंट ले जाकर जो है भैया जी चाचा जी को जब देते हैं, चाचा जी जो है गुप्ता जी को धन यानी प्रणाम कहने के लिए कहते हैं। तो मैं प्रणाम करने के लिए यहाँ पर आया हूँ। और फिर क्या है एक ब्रीफकेस जो है यहाँ पर फिर सीधे वहां पर आकर जो है देते हैं। यहाँ पर एक ब्रीफकेस जो है सुधीर को देकर ये रख लो सुधीर बाबू, इस तरह से कहते हुए एक ब्रीफकेस वहां पर देते हैं। फिर यहाँ पर गुप्ता जी और भैया जी में बात होती है कि गुप्ता जी अपना मकान बनवाना चाहते हैं, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद जो है उन्हें आराम से अपनी जिंदगी गुजारने के लिए मकान चाहिए। इन दोनों में बात होती है। फिर यहाँ पर वो बताते हैं कि आपको रिटायरमेंट कहाँ मिलेगी, आपको एक्सटेंशन तो मिल जाएगा, इस तरह की बात भी होती है। फिर यहाँ पर गुप्ता जी नहीं, बस प्रोसीजर के हिसाब से काम हो रहा है, छह महीने से प्लान म्युनिसिपालिटी के दफ्तरों में सड़ रहा है, डिजाइन और अर्बन डेवलपमेंट वाले उसका मुरब्बा बना रहे हैं, उधर एस्टिमेट है कि अकाउंटेंट्स में धक्का खा रहा है, देखिए पता नहीं कब क्लियर होता है। अब कोई मेरा घर का तो काम नहीं है कि दौड़ता फिरूं हर एक के पीछे। यहाँ पर जो ताजमहल का काम जो है कब शुरू होगा, भैया जी से ये बात होती है, गुप्ता जी करते हैं। तो ताजमहल का जो टेंडर है वो प्रोसीजर के हिसाब से काम हो रहा है, लेकिन छह महीनों से वो प्लान जो है ताजमहल का जो बनाने का प्लान जो है वो म्युनिसिपालिटी के दफ्तरों में सड़ रहा है और क्या है डिजाइन और अर्बन डेवलपमेंट वाले उसका मुरब्बा बना रहे हैं, अर्बन डेवलपमेंट वाले जो है उसका मुरब्बा बना रहे हैं, उधर एस्टिमेट है कि अकाउंटेंट्स में धक्का खा रहा है, एस्टिमेट जो है अकाउंट्स में जो है धक्का खा रहा है, ये तो मेरे घर का काम नहीं है कि मैं जल्दी से उसके पीछे दौड़कर क्या है काम करूं, बल्कि वो कह रहे हैं कि प्रोसीजर जो है उसके हिसाब से ये काम चलता जा रहा है, लेकिन ये मेरा घर का काम तो नहीं कि इसके पीछे मैं क्या है दौड़ता फिरूं। इस तरह की बात जो है गुप्ता जी भैया जी से करते हैं। भैया जी बड़ा अंधेर है, खैर कोई क्या करेगा, अच्छा तो मैं चलता हूँ, फिर मिलेंगे। इस तरह की बात करते हुए वहां से वो चले जाते हैं। यानी यहाँ पर भैया जी क्या है, जब गुप्ता जी से बात करते हैं तो गुप्ता जी कहते हैं कि ये तो मेरे घर का काम नहीं कि उसके पीछे मैं दौड़ता फिरूं। इसके बाद जो है भैया जी वहां से विदा लेकर चले जाते हैं। गुप्ता जी इसको रख लो सुधीर, ब्रीफ केस की ओर इशारा करके अपना लेकर बाकी घर पहुंचा देना। और सुधीर थैंक यू सर, यानी ब्रीफ केस लेकर प्रस्थान, चपरासी का प्रवेश। तो यहाँ पर क्या होता है कि गुप्ता जी जब भैया जी जाने के बाद सुधीर से कहते हैं कि उस ब्रीफ केस से अपना जितना हिस्सा है उसे ले लो और बाकी का जो भी पैसा है वो घर पहुंचा दो, जो कि इसे जो है ये रिश्वत मिली थी, इस रिश्वत में सुधीर का हिस्सा भी वो देते हुए बाकी का पैसा जो है वो घर भिजवाने की बात करते हैं। तो सुधीर यहाँ पर उनसे थैंक यू कहता है। फिर इन दोनों का यानी वहां से वो प्रस्थान करता है, नहीं वहां से वो चला जाता है। इस तरह से क्या है, मैंने आज आपको जो ताजमहल जो है बनवाने के लिए किस तरह से जमीन का चुनाव हुआ और उसे चार गुने दाम में बादशाह को किस तरह से बेचा गया और जो है इसका एक गुना दाम जो है चाचा जी को जिसकी जमीन थी उसे दिया गया, बाकी का जितना पैसा था इन तीनों ने हड़पा। ये सारी बातें आज मैंने की है। इस नाटक में आगे क्या होगा इसकी जानकारी मैं अगली कक्षा में आपको बताऊंगी। धन्यवाद।